हेलो एवरिवरिवन येस तो आर्यों रेड़ी विद दिस थिंग्स ओ वाव वेरी गूड तो बच्चो जैसे की मैंने आपसे कहा था स्वर लिखने के लिए हमें कोई कुछ पैटन्स की जरुरत होती है हमें कुछ पैटन्स सिखना होता है हाना जा देना आपको वेरि गूड तो आज हम क्या करते है उन पैटन्स की प्रैक्टिस करते है हम उसे इस आक्टिविटे के थुरु ड्रौ करते है ठीके ओके जैसे कि मैंने यहाँ एक प्लेट ली है और यहाँ है राइस तो आज हम इस राइस में स्वरों को लिखने के लिए जो जिस पैटन की जरुरत होती है उस पैटन को हम ड्रॉ करेंगे ओके? येस, तो फर्स्ट है हमारा पैटन स्टैंडिंग लाइन चलो, स्टैंडिंग लाइन हम ड्रॉ करते हैं कीप या फिंगर लाइक दिस येस, एंड द्रॉ स्टैंडिंग लाइन द्रॉ स्टैंडिंग लाइन दिस इज स्टैंडिंग लाइन शो मी यो स्टैंडिंग लाइन येस, दिस इज यार्ड स्टैंडिंग लाइन ओके? चलो, अब हमारा है नया सेकंड पैटन चलो, इसे मिटाओ येस, इसे हम मिटा देंगे ऐसे हमने इसे मिटाया ठीक है First is sleeping line स्लिपिंग लाइन Left to right ये हो गई हमारी sleeping line चलो आप follow किजिए Come on Yes This is sleeping line ओके चलो next आगे बढ़ते हैं फिर से हम इसे मिटाएंगे ठीक है तो बैच्छो अब है हमारी slanting line ये line थोड़ी cross होती है देखो ऐसे ये है हमारी slanting line slanting line oh understood हमें इसी ये slanting line की भी हमें जरूरत होती है येस चलो next है हमारा कर्व चलो कर्व ड्रॉ करने के लिए हम इसे फिर से मिटाते हैं ठीक है चलो कर्व हमारा बच्छो ये कर्व है ना वो सी लेटर की तरह दिखता है so I know सबको सी लेटर परता है कैसे ड्रॉ करना है अपको आता है ना लिखने सी लेटर I know that येस चलो हम कर्व ड्रॉ करते हैं ये है हमारा कर्व ये है हमारा कर्व ओके इसे हम क्या कहेंगे कर्व देखो चलो आप करिए आपकी जिये वेरी गूड वेरी गूड तो नेक्स्ट है हमारा रिवसकव तो रिवसकव करने के लिए हम इसे फिर से मिटाएंगे चलो रिवसकव हम देखते हैं देखो जैसे हमारा सी लेटर है वैसे ही बट ये सी लेटर हमारा उल्टा है तो ये हो गया हमारा रिवसकव ये हो गया हमारा रिवसकव understood yesterday okay then next है circle आप उसे ओ भी कह सकते हो ठीक है आप उसे ओ भी कह सकते हो तो circle चलो circle ड्रॉ करते हैं हम हमारे rice में आप मेरे साथ follow कर रहे हो ना बिच्चो yes very good तो बच्चो ये है हमारा circle this is circle okay तो next है चलो इसी मिठाते है और next है हमारा you next है हमारा you देखो standing line curve और उसे हम उपर की तरफ लेकर जाएंगे standing line curve और उसे उपर की तरफ हम लेकर जाएंगे देखो ये हो गया हमारा you shape okay ये भी एक पैटरन है जिसकी हमें जरुरत होती है जब हम स्वर और वेंजन लिकेंगे न तब हमें इसकी जरुरत होगी तो देखिए you है हमारा ये yes उसके बाद है हमारा s जैसे हमने जो curve डॉप लिया थे न curve के हमने practice की थी हाँ तो यहाँ हम जो सीधा वाला curve है और जो opposite वाला curve है उन दोनों curve को हम join करते है जब हम उन दोनों curve को join करेंगे तो हमारा यहाँ s letter होता है s letter ready होता है देखो s s चलो बिच्चू ट्राइ कुरो yes do it यह है s ओकिए यह भी एक पैटन है understood तो आज हमने standing line, slipping line, landing line, curve, reverse curve circle, जैसे कि आप उसे बोल सकते हो o, फिर u और यह है s यह pattern हमने देखें और आज और एक pattern हमें देखना है तो देखो बिच्चो और एक pattern क्या है हम पहले एक circle बनाएंगे ऐसे हमें एक circle बनाना है बनाओ yes बनाया आपने circle हाँ और इस circle की पूछ हम नीचे लेकर आएंगे इस circle की पूछ हम नीचे लेकर आएंगे देखो ऐसे हो गया ऐसे यह दिखेगा हमें come on do it you can do it children yes very good so understood everyone मज़ा आया की नहीं है पैटन स्ट्रो करते समय राइस में हाँ ना very good तो आपको इसकी प्रैक्टिस करनी होगी और इस पैटन को आपको याद रखना होगा रखोगे ना याद very good very good